हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Arun Giri और आपके अपने चैनल Technical Concept में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है how to calculate pump capacity for cooling tower. इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारा कंपनी में cooling tower यूज होता है उसका पंप की कैपेसिटी कैसे कैलकुलेट किया जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर हमारा cooling tower है थ्री हंड्रेड टन का, okay, three hundred T R का, तो उसमें उस थ्री हंड्रेड टी आर के cooling tower में कितने कैपेसिटी का कितने फ्लो का पंप लगेगा वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। ओके, तो आइए हम वीडियो में देखते हैं कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो बहुत सिंपल है, उसका ये फॉर्मूला है Q equal to M C P delta T. इस फॉर्मूले को यूज़ करके हम पंप की कैपेसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसमें फॉर्मूला में ये Q क्या होता है, Q होता है heat in kilo calorie per hour. ये जो हमारा cooling tower जो कैपेसिटी होता है उसका किलो कैलोरी पर आवर में कैपेसिटी होता है। मीन्स हमारा cooling tower कितना हीट निकाल सकता है, cooling tower की कैपेसिटी जो टी आर में होती है उसको हमें यहाँ इसमें किलो कैलोरी पर आवर में कन्वर्ट करना है। ओके, then M क्या होता है, mass flow rate K G per hour. जो हमारे cooling tower में पानी फ्लो होगा वो होता है मास फ्लो रेट, मीन्स कितना फ्लो रेट से हमारा पानी cooling tower में फ्लो होता है वो होता है mass flow rate, that is M. And delta T क्या होता है, temperature difference between cooling tower inlet and outlet water. Means cooling tower में जो हॉट वाटर एंटर करता है और जो कोल्ड वाटर बाहर निकलता है उन दोनों का जो डिफरेंस होता है उसको हम डेल्टा टी बोलते हैं। Okay, then C P, specific heat of water at constant pressure. C P क्या होता है, specific heat of water at constant pressure constant pressure. इसका वैल्यू वन होता है और इसका यूनिट होता है किलो कैलोरी पर केजी के लिए। ओके, तो ये फॉर्मूले के जो पैरामीटर्स है इनमें से हमको Q मिल जाएगा, C P मिल जाएगा, डेल्टा टी मिल जाएगा और हम M calculate करेंगे। तो आइए एक एग्जांपल के थ्रू कैलकुलेट करके बताता हूँ कैसे पंप का कैपेसिटी कैलकुलेट किया जाता है। फॉर एग्जांपल, हमारा एक cooling tower है, उसका कैपेसिटी three hundred T R है। ओके, और उसका inlet temperature thirty four degree Celsius है। मीन्स हॉट वाटर का टेम्परेचर जो cooling tower में एंटर हो रहा है उसका थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस है और आउटलेट वाटर जो कोल्ड पानी cooling tower से बाहर निकल रहा है उसका टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस है। तो इसमें कितने एच पी का आ, कितने फ्लो का पंप लगेगा ये हमें कैलकुलेट करना है। ओके, तो पहले हम जान लेते हैं one T R equal to three zero two three point nine five kilo calorie per hour. हमारा यहाँ पर कैपेसिटी टी आर में दिया है, इसको हमको किलो कैलोरी पर आवर में कन्वर्ट करना है। तो one T R equal to इतना किलो कैलोरी पर आवर होता है, तो इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे तो हमारा three hundred T R equal to nine zero seven one eight five kilo calorie per hour हो जाएगा। ओके, then हमारा डेल्टा टी क्या होता है, thirty four minus thirty, inlet temperature minus outlet temperature, temperature difference हो जाता है फोर डिग्री सेल्सियस। ओके, तो हम इस वैल्यूज को हम फॉर्मूले में अप्लाई करेंगे Q equal to M C P delta T. यहाँ पे Q हमारा nine zero seven one eight five हमने एंटर कर दिया, एम हमको कैलकुलेट करना है मास फ्लो रेट, और सी पी का वैल्यू वन होता है और टेम्परेचर डिफरेंस फोर होगा। हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा जो एम का वैल्यू आएगा double two six seven nine six point two five K G per hour. Okay, ये हमारा के जी पर आवर में मास फ्लो रेट आया। इसको हमें क्यूबिक मीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है। तो क्यूबिक मीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को हम के जी पर आवर में जो वैल्यू है इसको वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो मीटर क्यूब पर आवर में आ जाएगा। तो ये हमारा पंप का फ्लो होगा। ओके, तो इतने कैपेसिटी का इतने फ्लो वाला पंप हमको cooling tower में फिट करना पड़ेगा। तो इस तरह से हम cooling tower के पंप की कैपेसिटी कैलकुलेट करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो thanks for watching, bye bye.